हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका अपना sanscari sumit, booster jet from Suzuki. इस चीज़ को देखने के लिए लोगों की आंखें तरस गई थी, स्पेशली उनकी जिनको power पसंद है, जिनको परफॉर्मेंस पसंद है। हालांकि काफ़ी टाइम पहले बलेनो में आर एस वेरिएंट कंपनी ने निकाला था, उस समय भी ये वाला इंजन परफॉर्मेंस वाला turbo इंजन दिया था, लेकिन mileage कम था, लोग बड़े निराश हुए थे। लेकिन अब दोबारा से कंपनी ने एक तड़का लगाते हुए, आशीर्वाद देते हुए किसका, स्मार्ट हाइब्रिड टेक्नोलॉजी का भाई दे दिया है fronx में फिर से ये वाला इंजन। और अब क्या मिल चुका है, अब मिल चुकी है वो चीज़ जो कि मारुति की गाड़ियों में ज़रूरी है, mileage. भाई 100 पीएस की power, डेढ़ सौ एन एम का टॉर्क और उसके ऊपर से साढ़े इक्कीस के ट्वेंटी वन पॉइंट फाइव की अगर आपको mileage मिल जाए तो कहने ही क्या, मज़ा आ गया ना सुनते ही भाई। और भी मज़ा आने वाला है। ये अपने पास टॉप एंड वेरिएंट fronx का एक एक करके सारी चीज़ बताने वाला हूँ। फिलहाल करता हूँ इसका बोनट ये बंद। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी कीमत की। तो भाई ये वेरिएंट मैनुअल में, इसमें ऑटोमेटिक भी आता है, लेकिन अपने मैनुअल की बात करें, मैनुअल में पड़ रहा है आपको ग्यारह lakh पैंसठ हज़ार रुपये का एक्स शोरूम। और मैं हूं इस समय कहां पर, नेक्सा शोरूम हल्द्वानी में। यहां पर ही आपको पड़ रही है ऑन रोड मोटा मोटा साढ़े तेरह lakh रुपए की। अब साढ़े तेरह lakh रुपए में चीज़ें, सबसे पहली जो लुक है वो आपको दिख रहा है, लाइट लिप लिप जो कर रही है ना भाई, एलईडी इंडिकेटर, वैसे ही अपने डीआरएल की तरह भी जलते हैं, वही सेम चीज़ जैसी आपको मिलती है ग्रैंड विटारा में भी, वही चीज़ यहाँ पर मिल जाती है आपको। और ब्लिंकर की तरह भी काम करेंगे। नीचे आपको बहुत तेज़ रोशनी वाला, वाकई में मैंने शाम को इसको देखा था, ग्रैंड विटारा से काफ़ी बड़ा अपग्रेड है लाइटिंग के थ्रू में, बहुत बढ़िया है। भाई ट्राई बीम आपको मिल जाती है इस तरह से, लो एंड हाई ये काम करेगा। सत्रह सौ पैंसठ एम एम आपको इसकी पूरी चौड़ाई मिल जाती है। और इस ग्लॉसी ब्लैक ग्रिल के बीच में आपको यहाँ दिखेगा एक कैमरा। तो बिल्कुल भाई टॉप एंड वेरिएंट है, इसमें आपको 360 कैमरा वाला भी फीचर मिलता है, मतलब चारों दिशाओं में चार कैमरा मिल जाएंगे। तो ये हो गया सामने से गाड़ी, आ जाता है इसके साइड प्रोफाइल की तरफ। तो ये है कुछ साइड से, सब फोर मीटर है तो भाई चार मीटर के अंदर रहनी है, लंबाई है three double nine five M M. Wheel base देखते हैं वो मिल रहा है आपको पच्चीस सौ बीस एम एम का। वहीं भाई क्या मस्त लग रहा है ना व्हील, हाँ, डायमंड कट आपको व्हील मिल जाते हैं। और कितना है इसका प्रोफाइल, 195 60 आर सिक्सटीन, सोलह इंच है। आगे मिल जाती है डिस्क ब्रेक, पीछे अपना ड्रम ब्रेक, और जैसे सामने कैमरा दिखाया था आपको वैसा ही एक कैमरा मिल जाता है यहाँ पर। ब्लिंकर आपको यहाँ मिल जाते हैं। और अपने जो मिरर हैं ये ऑटोमेटिकली फोल्डेबल भी है, साथ में इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल भी है। शीशा दिख रहा है आपको हरे हरे से, है ना, ग्रीन टिंट जैसा दिख रहा है, बिल्कुल यूवी कट ग्लासेस मिल जाता है। ऊपर हो गए अपने सिल्वर कलर में रूफ रेल, नीचे आपको मिल जाता है इस तरह सिल्वर कलर में यही रनिंग बोर्ड पर स्किड प्लेट, मतलब पूरा स्पोर्टी कैरेक्टर मिल जाता है पूरी पूरी क्लैडिंग के साथ। ग्राउंड क्लियरेंस मस्त है ना, तो भाई ऐसे देखने में मस्त नहीं है, नंबर्स में भी मस्त है। 190 एम एम का बी पिलर ब्लैकड आउट है, पूरी गार्निश आपको मिल जाती है क्रोम के साथ। यहाँ पर ये मिल रहा है आपको पैसिव एंट्री का बटन, तो आपको बिल्कुल इसमें मिल जाती है पुश स्टार्ट बटन वाला सिस्टम। मतलब पॉकेट में मेरे चाबी है इस समय, सीधा ऐसे दबाऊंगा गाड़ी लॉक, पास जाके ऐसे करूंगा गाड़ी अनलॉक, मतलब वो वाला सिस्टम आपको मिल जाता है। चलो हो गई साइड से बातचीत, अब आते हैं रियर की तरफ। ये चीज़ है इसमें, नीचे हमने देखा था सिग्मा, डेल्टा, डेल्टा प्लस, उसमें ये बीच की जो पट्टी है ना, ये जलती नहीं थी। ये चीज़ जलती है जीटा में और अल्फ़ा में, और ये अपने पास अल्फ़ा ही है। देखते ही मस्त लग रहा है, मतलब इससे चौड़ाई और ज़्यादा फील होने लगती है। साइड में ये लाइटें हैं, ये भी एलईडी इसी तरह से जलती रहती है भाई, किसकी तरह, Lamborghini की तरह। नीचे इंडिकेटर, ये भी एलईडी है। और जैसे ही हम रिवर्स गियर लगाते हैं वैसे ही यहाँ पर ये छोटा सा नन्ना सा जल जाता है रिवर्स गियर के लैंप के लिए। नीचे आपको मिल जाते हैं वर्टिकल रिफ्लेक्टर, एक दो तीन चार, चार पॉइंट मिल रहे हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर, और पीछे भी बड़ी सी मिल जाती है स्किड प्लेट। ये हो गया यहाँ पर तीसरा कैमरा, एक आगे हो गया था, एक साइड में, एक यहाँ पर। उसके साथ वाइपर है, डिफॉगर है, ऊपर हाई माउंट स्टॉप लैंप है, यहाँ पर हो गया स्प्रे, और साथ में ऊपर मिल जाता है शार्क फिन एंटीना। ये है पूरी की पूरी प्रोफाइल पीछे से गाड़ी की। शाम के समय तो भाई कहर देखो, इसी समय शोरूम के अंदर है, लेकिन इल्यूमिनेशन कितना बढ़िया है भाई, बढ़िया चमक रही है। यहाँ पर आ जाता है, यहाँ मिल रहा है आपको फ्यूल फिलर कैप, और कैपेसिटी है इसकी कितने, लगभग लगभग सैंतीस लीटर, थर्टी सेवन लीटर की। और चौथा जो कैमरा था वो आपको यहाँ पर दिख जाता है। ठीक है भाई, तो ये हो गई पूरी की पूरी कहानी बाहर से। दोबारा से बता रहा हूँ, अल्फ़ा वेरिएंट है, turbo में है, और ग्यारह lakh पैंसठ हज़ार रुपये एक्स शोरूम है। वहीं ऑन रोड की बात करें तो हल्द्वानी में नेक्सा शोरूम में पड़ रही है आपको साढ़े तेरह lakh रुपए की। चलो भाई, अब बातचीत करते हैं इसके अंदर की। अंदर के लिए चाहिए अपन को चाबी, चाबी है ये वही जैसी नेक्सा की गाड़ी में आपको दिखती है। दो बटन है सिंपल से, ये लॉक ये अनलॉक, लेकिन आपको दबाने नहीं है, आपको रखना है इसे पॉकेट में, सिर्फ इसी बटन का काम करना है। यहाँ सही है ना, चलो लॉक हो गई। हाँ, ये है कुछ अंदर का मामला। एक बार टी टांग जो हो रही है ये बंद करें, और एक बार टिकटॉक टिकटॉक ये भी बंद करें। हाँ भाई, तो ये है कुछ अंदर का माहौल, पूरा का पूरा लेदरेट है, देखो मस्त प्रीमियम फील। उसके साथ glossy black, again premium feel. यहाँ पर चारों के चारों power विंडो के बटन है, auto up auto down driver side मिल जाता है। यहाँ पर हो गया सेंटर लॉक करने के इलेक्ट्रिकली, और ये हो गया अपने मिरर को फोल्ड एंड फोल्ड साथ में इलेक्ट्रिकली एडजस्ट करने का। ये क्रोम का लीवर आपको मिल जाता है प्रीमियमनेस बढ़ाने के लिए। नीचे बॉटल होल्डर है, और साथ में पूरा का पूरा डोर ट्रिम देखे तो बढ़िया आपको ब्लैक के साथ वही वाइन ब्राउन वाली आपको फील दे देता है। नीचे एक दो तीन चार, चार स्पीकर है, और साथ में ये मिल रहे हैं यहाँ पर ट्विटर, मतलब फोर प्लस टू का आपको सेटअप मिल जाता है। यहाँ बात खत्म हुई, यहाँ पर आ जाते हैं सीट पे। कोई सीट कवर आपको इसमें नहीं मिल रहा, लेकिन अंडर थाई सपोर्ट बढ़िया है, हाइट एडजस्टमेंट मिल जाती है, हेडरेस्ट आपको मिल रहे हैं एडजस्टेबल। हेडरेस्ट की तो इसमें क्या बात करें भाई, जो बेस मॉडल है उसमें भी आपको पांचों के पांचों हेडरेस्ट एडजस्टेबल मिलते हैं, और इसमें भी पांचों के पांचों हेडरेस्ट एडजस्टेबल, मतलब स्टैंडर्ड ही रख दिया ये। चलो यहाँ पर आते हैं अंदर, तो ये है कुछ अंदर का माहौल। इसको करते हैं बंद, बटन दबा देते हैं, ये एक बार हुआ, ठीक है, और एक और बार हुआ। क्या बात है, क्लस्टर दिखता है कुछ इस तरह से, लेकिन क्लस्टर से पहले देख लेते हैं यहाँ पर अपनी fronx गोल गोल घूमती हुई। तो बिल्कुल भाई 360 कैमरा का जो मतलब जलवा है वो आपको कुछ ऐसा दिखता है। अभी इस पर भी आएंगे, ओहो एक्सेल भी हो गया ये, ठीक है, इसने दिखा दिया पूरा। यहाँ पर आ जाता है तो ये क्लस्टर इस तरह से है, दो आपको एनालॉग डायल मिल रहे हैं, बीच में एमआईडी मिल रही है, जो कि लोगों को सोबर लगता है, अच्छा लगता है, मतलब ये लॉन्ग टाइम तो बोर नहीं करता। यहाँ हो गया अपना टैकोमीटर, ये हो गया स्पीडोमीटर, नीचे एक छोटी सी सुई है इंजन का टेम्परेचर के लिए, ये हो गया अपना फ्यूल गेज, और बीच में आपको तमाम इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। देखो टॉर्क एंड power का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो आपको ग्राफिकल इस तरह से दिखता रहेगा, उसके साथ एक्सेलरेशन, ब्रेक, और ये बैटरी, बैटरी दिख रही है ना आपको, तो भाई बैटरी अपनी एक्सटर्नल एक और रखी हुई है जो स्मार्ट हाइब्रिड सिस्टम को चलाती है, वो है इस सीट के नीचे, अभी दिखाऊंगा मैं। एक बार इसके एडजस्टमेंट की बात करें, ठीक है, ओहो टिल्ट एंड टेलीस्कोपिक दोनों हैं। उसके साथ साथ भाई ग्लॉसी ग्लॉसी ऊपर लेदर रैपिंग, मतलब प्रीमियम फील देता है। यहाँ पर हो गया क्रूज कंट्रोल, यहाँ पर हो गया अपने वॉल्यूम के कंट्रोल्स और साथ में टेलीफोनी के controls, airbag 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 airbag, साथ में एयरबैग एयरबैग, मतलब टोटल छह एयरबैग इसमें मिल जाता है, दो सामने, दो सीट के साइड में, दो साइड कर्टेन, ठीक हो गई। और अब क्या चीज़ बची, हाँ यहाँ पर आ जाता है ऑटोमेटिक हेडलैम्प है, बहुत बढ़िया। यहाँ पर आ जाता है तो वाइपर, वाइपर ऑटोमेटिक नहीं है, वाइपर आपको मिलता है मैनुअल। इधर देखते हैं तो इधर आपको काफ़ी सारे बटन से दिख रहे हैं और सबसे बढ़िया बटन है मेरा फेवरेट ये एच यू डी। अब क्या चीज़ है तो वो आपको दिखाता हूँ गाड़ी स्टार्ट करके। क्लच दबाया, गाड़ी हमने स्टार्ट करी और भाई ये क्या बात है, पूरा का पूरा अपना जो हेडसअप डिस्प्ले है वो सामने आ गया है और अंदर चीज़ें देखने में दिख, अरे आ जा भाई क्लियर हो जा, ये लो फ्यूल की वार्निंग आ गई है, मतलब जो भी मेजर इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको डिजिटली यहाँ पर दिखती रहेंगी। देखो है ना, हमें जनरली क्या चीज़ चाहिए होती है, जो हमारी स्पीड वगैरह है वो आपको यहाँ पर दिख रही है, नीचे टाइम दिख रहा है, ऐसी छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन यहाँ दिख जाएगी, हमें नीचे नहीं देखना होता, प्रीमियम सा फील देता है। ठीक है, ये हो गया। और इसकी सेटिंग्स वगैरह और ब्राइटनेस वगैरह वो सारी आपको यहाँ दिख जाती है। अगर इसे बंद करना है तो आप इसे यहाँ पर दबा के रखेंगे और ये अपना यहाँ पर बंद हो जाएगा, बाय बाय कर दिया उसने। ठीक है, उसके अलावा ये हो गया 360 कैमरे के लिए, देखो इसे मैंने दबाया और ये यहाँ पर गाड़ी नाचने लगी है फिर से, क्या बात है। और उसके अलावा ये हो गया ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए, साथ में engine start stop, auto start stop उसको ऑन ऑफ करने के लिए, और ये हो गया हेडलैम्प के लेवल को ऊपर नीचे करने के लिए। ये हमारा यहाँ पर चालू हो गया। और अगर सामने का व्यू देखना है, ये देखो गाड़ी के अंदर से कैसा साइड में फील हो रहा है वो ये आ गया, और पॉज यहाँ से कर देंगे, वहीं का वहीं रुक गया, मतलब मस्त सा सिस्टम दे रखे हैं इसमें। नीचे आपको शॉर्टकट्स दिए हुए हैं म्यूजिक प्लेयर के लिए। और वैसे म्यूजिक प्लेयर की बात करूँ तो भाई ये स्मार्ट स्टूडियो प्रो प्लस है, सबसे लेटेस्ट वाला मारुति का। नौ इंच की स्क्रीन है, और एक बार गाड़ी को बंद कर लेते हैं ना, हाँ नौ इंच की स्क्रीन है और नौ इंच के साथ साथ आपको Android Auto, Apple CarPlay wirelessly काम करता हुआ इसमें दिख जाएगा। हाई सुजुकी वाले सिस्टम भी मिल जाता है, मतलब टेलीमेटिक जो फीचर है वो भी आपको इसमें मिल जाता है। जो भी आपको कंपटीशन में आज की तारीख में म्यूजिक प्लेयर काम करके देता है ना, वो सब कुछ इसमें है, बढ़िया चीज़। उसके अलावा पूरा का पूरा ग्लॉसी ब्लैक बेजल के साथ ये हो गया टिकटॉक टिकटॉक हज़ार का बटन। नीचे आ जाते हैं ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जो कि बेस मॉडल तक में मिल रहा है, बहुत बढ़िया चीज़ है। उसका साथ ये यहाँ पर मिल रहा है आपको वायरलेस चार्जर, मस्त। और यहाँ पर क्या है, हाँ ठीक है, बारह वोल्ट का सॉकेट है, ये हो गया यूएसबी लगाने के लिए, ये ग्लास होल्डर, पाँच स्पीड का गियर बॉक्स है turbo इंजन के साथ। और यहाँ पर ये अपना ग्लो बॉक्स, IRVM मिल रहा है आपको डे नाइट ऑटो एडजस्टेबल, बिल्कुल शाम होते ही अपने आप ये चेंज हो जाएगा मोड इसका, ठीक है। लैंप हो गए, माइक यहाँ पर दे रखा है, और अच्छा लैंप के साथ मिरर ये दे रखा है, और यहाँ पर देखते हैं तो लैंप के साथ ही मिरर यहाँ भी दे रखा है। चलो आगे का हिस्सा हुआ लगभग लगभग पूरा, लेकिन उससे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, ये आर्म रेस्ट आपको दिया है, नीचे स्पेस ये दे रखा है, ठीक है। सीट वगैरह बढ़िया है, बाकी अच्छा भरा पूरा सा देखो इंटीरियर लग रहा है ना, जगह जगह चकमक चमक सा दिख रहा है हमें, जगह जगह बटन्स दिख रहे हैं काफ़ी सारे से हमें, मतलब फील है कि top model है गाड़ी का। सेट है। अब आती है बात इसके पीछे की, लेकिन अपने हिसाब से सेट करें पहले, ये मैं आपको दिखाता हूँ। हाँ ये हो गया मेरे हिसाब से, ठीक है। ए बी सी पैडल है, डेड पैडल भी दे रखा है डेडिकेटेड, टैं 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 होती रहेगी। इसका कटा बंद, और अब चलते हैं पीछे। हम्म, ये भाई ये बहुत कामयाब रहते हैं, ये वैसे देखने में लगता है यूवी कट ग्लासेस कुछ ज़्यादा ऐसे ही नहीं है, लेकिन करीब 3 से 4 डिग्री का डिफरेंस क्रिएट करते हैं ये। मैंने खुद फील करा, खुद देखा है अदर गाड़ी से प्लेन ग्लासेस से और इसमें यूवी कट में, ठीक है। आती है बात यहाँ पर तो भाई एक बार अंडर थाई सपोर्ट बढ़िया ही है <laughs> मुझे पता है बढ़िया है, है ना। यहाँ बैठते हैं और ये है पूरा फील, बढ़िया सीन, अंदर का स्पेस स्पेस पूरा दे रखा है, पीछे एसी वेंट दे रखे हैं, नीचे आपको दे रखा है दो दो यूएसबी चार्जिंग के लिए, एक टाइप सी है और एक टाइप ए है। हेडरेस्ट तीनों एडजस्टेबल हैं, 60-40 स्प्लिट सीट ऑप्शन दिया हुआ है, एक और लैम्प दे रखी है सेकेंडरी वाली। और हाँ, जो मैं आपको बता रहा था ना कि जो वो है इसकी बैटरी वो कहाँ पर है, तो वो यहाँ पर है। ये देखो, ये बॉक्स सा दिख रहा है ना ये नीचे, तो भाई ये बॉक्स में ही उसकी बैटरी है जो काम करती है स्मार्ट हाइब्रिड के लिए। चलो इसको करते हैं अब अपने यहाँ से बंद। अब आती है बात कहाँ की, बूट स्पेस की। ये आ गया अपना बूट स्पेस 308 लीटर का मिल जाता है, काफ़ी अच्छा खासा है। कोई आ, वो देखें हुक, हाँ भाई हुक दे रखा है, बाकी लैंप मिल जाता है हमको, पार्सल ट्रे मिल रही है। और एक बार उसको देखते हैं नीचे टायर को, टायर 16 ही लग रहा है यार ये तो। हाँ देखो 195 60 आर 16 अच्छी चीज़ है। इसी में डायरेक्ट आप वो लगा सकते हो अपना एलॉय इसमें लगा सकते हो, टेंशन फ्री। चलो भाई इसको करते हैं अब अपने बंद, ठीक है। ये हो गई कहानी यहाँ। अब आती है बात इसके इंजन की, जहाँ से शुरू करा था वहीं पर ही आ गए, है ना। हम्म, ये ये मिल रहा है आपको यहाँ पर बूस्टर जेट सुजुकी लिखा हुआ भाई, turbo इंजन 3 सिलेंडर है। power की बात करें 100 पीएस की दे देता है, मैं टॉर्क की बात करें 150 एनएम बोल दिया जाता है, लेकिन प्रिसाइजली बात करें तो 147.5 के अराउंड है। ओके रिपोर्ट है। तो ये पूरा का पूरा माहौल, और उसके साथ यहाँ देखते हैं तो भाई A B S, E B D, E S P और traction control, hill hold control, सारे के सारे ब्रेकिंग से रिलेटेड सेफ्टी फीचर आपको दे रखे हैं। नीचे पूरी की पूरी कवरिंग दे रखी है, देखो नीचे ना, आपको आर पार नहीं दिख रहा, बढ़िया। और थोड़ी शांति और ज़्यादा बनाए रख लें क्योंकि थ्री सिलेंडर है भाई कंपैरेटिवली, और turbo है तो थोड़ा सा हल्का सा नेचुरली एस्पिरेटेड से आपको क्लटर फील हो सकता है, उसके लिए यहाँ पर एक्स्ट्रा पैडिंग वगैरह दे रखी है जो कि बढ़िया चीज़ है। हाँ तो भाई आ जाती है बात फिर से कहाँ पर वेरिएंट था ये अपना turbo वाला टॉप एंड। कीमत की बात करें ग्यारह lakh पैंसठ हज़ार पाँच सौ रुपये एक्स शोरूम, और वहीं ऑन रोड की बात करें तो मैं हूँ इस समय कहाँ पर, नेक्सा का शोरूम है हल्द्वानी में, यहाँ पर यहाँ पड़ रहा है आपको मोटा मोटा साढ़े तेरह lakh रुपए का, ठीक है। तो भाई ये थी गाड़ी, ये था video. आपकी क्या ओपिनियन है इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के बारे में? बहुत से लोग कहते हैं भाई इतनी बड़ी गाड़ी वही इंजन दे रखा है, कम power होगी, तो भाई लो power बढ़ा हुआ इंजन दे दिया आपको ऑप्शन। अब इस ऑप्शन के बारे में क्या कहोगे बताना ज़रूर कमेंट करके। अगर आपको video अच्छा लगा, गाड़ी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करना, video को शेयर करना, अपने दोस्तों का सब्सक्राइब करना sanscari sumit चैनल को। जय हिंद।